बर्लीन में पुतीन को चिढ़ाने के लिए एक रूस के कबाड बन चुके टैंक को रूसी दुतवास के बाहर खड़ा कर दिया गया था ये है वो रुशियन T-72 टैंक जो फिछले साल शुरुवाती दिनों में ही क्यूब में फस गया था इस बर्बाद हुए टैंक को बर्लीन में खड़ा किया गया वो भी रूसी दुतवास के ठीक बाहर ताकि रूस को संदेश दिया जाए चिढ़ाया जाए लेकिन ये सब कुछ उल्टा पड़ गया और ये सब कुछ आपको मीडिया में देखने को नहीं मिलेगा किसी भी वेस्टर्न मीडिया में इस तस्वीर की चर्चा बिलकुल भी नहीं है दरसल जर्मनी के बरलीन में ये सब कुछ इसलिये किया गया ताकि रूस ने जो भी किया है उसे दुनिया के सामने लाया जाए लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने इस पूरे वाकिय क्यों ही पलट दिया दरसल T-72 को यहाँ पर रखने का उद्देश्य था रूस को चुढाना लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने इस सब कुछ बदल दिया लोगों की हुजूम महाई कठा हुई और लोगों ने इस T-72 टैंक्स पर फूल चाहाने शुरू कर दिये फूल इतने चड़ें कि पूरे टैंक को ही फूलो से भर दिया और कहा कि यह हम उन रूसी सैंगों की याद में कर रहे हैं जिन्होंने अपनी जान गवाई है दरसल जर्मनी में कुछ ऐसे गुठ हैं जो लगतार इस बात का विरोज कर रहे हैं कि आखिर यूक्रेन को जादा हथियार क्यूं दिये जा रहे हैं उनका मानना है कि यूक्रेन को हथियार देने के बजाए बाचीत हो ताकि शांती से मसले का हल निकले लेकिन वेस्टरन कंट्रीज लगतार इूक्रेन को हथियार देकर उसे और जादा युद्ध में धकेल रही है ये तस्वीर थोड़ी देर के लिए रूस को जरूर बुरी लगी थी लेकिन जैसे ही लोग का होजुम वहाँ पहुँचता है उन्होंने पूरी तस्वीर बदल दी उन्होंने T-72 टैंक को ऐसे सजाया जैसे मानो किसी दुलहन को लोग फुलों से सजा रहे हो हर कोई यहाँ पर पहुचा और सब ने अपनी विनम्र स्रहांजली उन सैंगों को दी जिन्होंने अपनी जान गवाई है आपको बता दे किस वक्त रूस उक्रेन के बीच जंग को हुए एक साल हो चुके है जंग अभी भी चल रही है लेकिन दोनों ही देशों में सुलह की कोई उमीद नजर नहीं आ रही है इसी बीच आई यह तस्वीर रूस को चुड़ाने के लिए काफी थी लेकिन जो लोगों ने किया उससे पूरा वेस्ट नाराज है दुरो रिपोर्ट भारत तक झाल